सायरस मिस्तरी जैसा होगा हाल रतन टाटा को मिली जां से मारने की धमकी टाटा संस्की माना चेर्मेन रतन टाटा को लेकर मुंबई पुलीस को एक धमकी भरा कॉल आया जिसमें कॉलर ने दावा किया कि रतन टाटा की सुरच्छा बढ़ा दो नहीं तो उनका हाल भी सायरस मिस्त्री जैसा हो जाएगा इस कॉल के आने के बाद मुंबई पुलीस पुरी तरह से अलर्ट मौट पे आ गई है पुलीस ने अपनी एक टीम को उनकी सुरच्छा देखने के निर्देश दिये है साथ ही दूसरी टीम को कॉलर की जानकारी लेने को कहा गया है बताया गया कि जब कॉलर से दुबारा संपर करनी की कोसिस की गई तो उनका फोन बन था जिसके बाद पुलीस ने तकनीकी सहायता से और टेलीकॉम कंपनी की मदद से कॉलर का पता लगाया है कॉलर की लोकेशन करनाटक में पता चली और जब उसका एड्रेस निकाला गया तो ये पता चला कि कॉलर पूने का रहने वाला है सुत्रों ने आगे से ये दावा किया कि जिस कॉलर ने कॉल किया वो पिछले पाच दिन से लापता था और उसकी पतनी ने उसके गुमसुद्गी की सिकायद भी पूलिस स्टेशन में की थी पुस्ताज के दौरान ये भी पता चला कि कॉलर को सीजो फ्रेनिया है और बिना बताए किसी को घर से फोन लेकर चला गया उसी फोन से उसने मुंबई पुलिस के कंट्रोल नंबर पर कॉल कर रतन टाटा को जान से मारने की धमके रेडा दी अधिकारी ने ये भी पता है कि कॉलर मांसिक रूप से बिमार है और इसी वज़े से उसके खिलाब लिगल एक्शन नहीं लिया गया